नमस्कार साथ ही हो तो आज है 18 सेप्टेमबर 2024 बात करेंगे इस वीडियो पे डिफेंस सेक्टर की एक बहुती बहतरीन कंपणी की शियर्स के बारे में जिसको आज बजार क्लोस हो जाने के बात एक बहुती शानदार एक्सपोर्ट ओर्डर मिला मतलब दूसरे एक कंट्री से कंपणी को ओर्डर मिला जिस बारे में आगे हम चर्चा करेंगे आईए देख लेते कंपणी यानी शियर्स का नाम इस ओर्डर के बारे में पूरा जान करी देंगे क्या आपको इस कंपणी की शियर में इन्वेस्ट करना चाहिए या प्रेजन सिचुएशन को बेस करके गार्डेन रीच शीप बिल्डर एंड इंजिनियर लिमिटेट की शियर आज क्लोजिंग दिया लगबग 1705 रुपए पर जस्ट सतरा सुकूबर बेस बना लिया सपोर्ट लग दिया 1.26 परसें गिरावट के साथ चलिए सबसे पहले मैं आपको सीधा ओफिशियल अपडेट शाम के चार बच के 46 मिनिट पे मैं आपको एकदम लाइफ पीडिएफ को ओपन करके दिखाता हूं एक्चुली मैं कुछ टम पहले पढ़ भी रहा था तो जिसके कारण पहले से मेरे पास डाउनलोड किया हुआ है एक्चुली दोस्तों यह ओडर मिला है कंपनी को जर्मनी क से यह मिला है यह तोटल जो यह प्रोजेक्ट के लिए 33 महीने 33 महीने मतलब लगबग कितना तीन साल से थोड़ा कम वही दो साल नौ मेने के आसपास कंपनी को टाइम मिला है टोटल इस ओडर की वैलोशन है 54 क्यूंकि देखें बिरेश की ओडर है तो जिस बैसे आपकी यू आसान बासा में समझा देता हूँ यहाँ पर देख सेकतों क्या मेंशन किया कि एडिशनल एप्रोक्स 54 मिलियन यूसडी फॉर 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 वेसल्स दा टोटल वैलू उट पी एप्रोक्स 108 मिलियन यूसडी फॉर 8 वेसल तो एक्चुली आज से लगबग 2 महने पहले जून म इनने पर दोस्तों टोटल चार वेसल्स की और सक्काइद मिल गया था फिंटीफोर मिलियन यूसडी का इसको और जधा एट किया मतलब और चार वैसल यह पे बनाने की ओडर मिला पहले 4 मिला था अभी 4 मिला टोटल व्यूरू कि वालू कि इतना हो चुका है एक सो आठ मिलि अब क्योंकि देखिए इंटरनाशनल और मतलब आपके एक्सपोर्ट और तो इसका वैलू काफी बर जाता है ठीक है ओके देखिए न्यूस तो काफी अच्छा है उसके साथ एक और शांदा न्यूस दोस्तो आपकी सेंटरल की तरफ से आया है यह देखिए शीप बिल्डर गार्डेंडीच तोरा उल्टा लिखा है गार्डेंडीच शीप बिल्डर होगा बैक 54 मिलियन ओडर यहां तर तो आमने देख लिए अल्रडी अब देखे दूसरे पैरा में रुआ है सेंटर अप्ग्रेट यू टू चिळूष गाडलब ने सुना और कि कोई कमपणी को मलूरamos ना कि सिकमपणी को नवरत्यच मिलता है उसके भी नीचे मतलब मिनिरतना हो कि आ चिभी तो इसके पहले घ्लोब बी कमपनी था इसको अपग्रेट कर लिया शीडूल ए पर मैं आपको तोरह पढ़के एकदम आसान बासा में समझाता हूं यह देखिए शीप बीडिंग और डिफेंस पीसु गार्डेनरी शीप बिल्डार इंजिनियर्स यानि जी रिसी हैस बीन अपग्रेडेट फ्रॉम शी में बहुत अच्छा मूबेंट आपको दिखाए देश एक्टर बठां स्टिल मैं कहूंगा देखिए आज की रेट में ना कितने भी अच्छे न्यूज आ जाए अच्छे ऑडर मिल जाए बट क्या हो रहा है कि ओवरल मार्केट की सेंटिमेन ओवरल सेक्टरल वाइस सेंटि अब क्या बोलेंगे आज बहुत सारे सेक्टर की शेयर जो है आप लोगों ने नोटिस का होगी फॉल पॉजिटिव में दा सेगन अब होते होते एकदम से गिर गया है ना तो यह कहने की मार्केट की सेंटिमेंट को बहुत कुछ डिपेंड करते हैं बहुत जल्दी यह जो स आज दिखने को मिल रहा है यह बना हुआ है यह भी ओबर हो जाएगा ठीक है क्योंकि कोई भी चीज़ेंगे नहीं है ओके देखें कंपनी की फंडामेंटल बिना किसी कंपनी की बैलेंट शिट को देखें बिना एक भी पैसा खरच मत करना मैं बार बार आपको कहता हूं दे इंडिया बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट कर आज की रेट में जबकि इसके पहले इंपोर्ट किया करता था ठीक है रशिया से फ्रंस से युएस से अलग अलग देश से तो इस कंपनी का गरम बात करें गंपनी की मार्केट वैलेशन लगबग कोई मीट साइस कंपनी मीट क सब्सक्राइन टू की आसपास सरकारी कंपनी तो अविसले अपको डिविएन मिले गाई और दस की फेसबाल होला शिया रहें मोस्ट इंपोर्टेंटली कंपनी दोस्तों अल्मोस्ट डेट फ्री और एकदम डेट फ्री में थोड़ा फ़रागा अल्मोस्ट डेट मतलब वही कंपनी की बैलन शीट में ग्रोथ देखे एक तो बात सही है कि प्रॉफिडेवल कंपनी है ठीक है इसमें कोई संदे नहीं है और दूसरा कंपनी की सेल्स भी आप देखिए दस साल पे पांच साल पर तीन साल पर यह सल बहुत अच्छे से ग्रोव किया और मोस्ट इसके पास कितना स्टेक है अब देख लिए सरकार की पास स्टेक है आपके 74.50 परसेंट का और इसका स्टेक बीच में थोड़ा इंक्रीज हुआ था मुझे लगते कि अभी सेप्टमबर क्वाटर को तभी आया नहीं अपडेट बट थोड़ा रिडियूस होने का चांस है ठ प्रब्ली किस टेक भी काफी बढ़ चुका है ठीक है एक और कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट में आपको देता हूं जैसे कि कंपनी की डेट में आपको कुस टम पहले कह रहा था था ना कि अल्मोस्ट डेट फ्री यह देखिए अल्मोस्ट डेट फी मतलब ना के बरबर ड अक्सर अपने देखने को मिलता है कि कंपनी एक लाग करोर की मार्केट वैलेशन बट हाथ में कैश है पांच सो करोर चैसे को अब देखिए उननीस हजार करोर की वैलेशन वाला कंपनी कोई बहुत बढ़ात हो नहीं है और उसके कंपनी के हाथ में कैश बहुत अच्छा है कंपनी काफी उपर जा सकता है विकास पोटेंशियल काफी मत बात करें कोर की कोर स्ट्रेंद काफी मजबूत है जिस बैसे पोटेंशियल बहुत ज़्यादा है आज कारोबार थोड़ा सा वीक था वैल वॉल्यूम भी थोड़ा सा डाउन था सिर्फ 6 लाग शेर ट्रेड़ जिसमें डेलिवरबल परसंडिज भी कुछ खास देखने को नहीं मिला 27.56 अब चलें तोड़ा सा मैं आपको टेक्निकल चार्ट परने को लेकर चलता हूं आप या के तोड़ा सा डीटेल में डिसकर्स करेंगे विकॉस यह शेर एक्चुली काफी ज्यादा गिर चुका है मत मैं आपको टेक्निकल ही समझा आता हूं चीजों को लिया जीरेसी की लास्तीन मैंने की चार्ट पेटर्न शुरुआत करेंगे अनलेसिस बर उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो भी तक अच्छा लगा इंफॉर्मेटिव लगा प्लीज वीडियो को लाइक करना और करेंगे एक रिजिस्टेंस कहां पर नीचे सपोर्ट और इंट्री पॉइंट ठीक है तो सबसे बहुत करेंगी रेजिस्टेंस कहां पर अगर मूफ किया तो सबसे बहुत तो लास्ट कुछ समय पर हमने देखा यहां पर आपको कुछ इंडिकरर्स दिख जाएगा एक तो हो पर इसके देखी यहां पर 20 डेस्ट किये में जैसे इस पर्टिकुलर लेवल पाद से लगवेव देढ़ दो आफ्टा पहले ब्रेक किया उसके बाद देखी कंटीनिवासली ब्लू कलर की लाइन यानि ट्वेंटी डेस्ट की में ध्यान से दिकिन आपको जूम करके दिखा तो यहां पर ही रेजिस्टेंस बिला तो इसके अकोडिंग जो इमेडियेट रेजिस्टेंस पॉइंट देखिए 20 डेस की में नंबर कितना आप खुदी बता दीजिए आपको मालूम पर जाएगा अठ्थासों सत्रासों पचानबे मतलब लगबग वही अठ्रासों के थोड़ा सा और पीछे पहुंच जाए तो यहां पर आपको कुछ सपोर्ड मिलेगा कुई कि इतना फास्ट याप ड्रॉप हुआ है शेयर प्राइस जिस पैसे कोई सपोर्ड लेवल तो यहां पर दिखने ही रहा बट एक ही सपोर्ड लेवल जबकि शियर में टेजी हो रहा जहां पर आज भी सपोर्ड मिल गया इनकेस अगर लेवल टूट गया सीधा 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 देर हजार क्योंकि इसके पहले अगरम बात के यह जो रैली आपको दिख रहा है यह जून के मैने पर इस रैली के पहले देखिए जब शेयर रेजिस्टेंस मिला था कुछ समय के तो सबसे वहला सपोर्ट मिल गया 1680 अगर यह टूट गया सिधा देरा जार तो अब बात करेंगे कहां पर एंट्री लेना चाहिए या एंट्री लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो मेरे इसाब से अभी तोड़ा वेट कर चाहिए सिर्फ एक रेजिस्टेंस को एट पर सस्टेंड करना चाहिए तो स्ट्रॉंग में जहां पर बार-बार रिजेक्ट होड़ा था अठ्राइस की पहले आपको अठ्राइस को पर वेट करना चाहिए उसके बाद चाहिए कोई दिक करते हैं बट एक ही कंडिशन है आपको मिनिमम तीन से पांच साल देना पड़े हैं बागी देखे चॉइस आपका है और जिनके पास भी शेयर में खास करके बहुत सारी इंवेस्टर समय देखा था कोई धाई अजार कोई अलग लग लेवल पे दूजर में बाई किया था होड़ कीजिए थोड़ा पेशेंस टाकी होड़ कीजिए बाकी इस वीडियो को व हैं